नमश्कार दोस्तों आप शुबी का बहुत बहुत शुवागते दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 15 फर्वरी 2013 के आपके शंपू नाशी फल की बारे में दोस्तों शुरुवात करते हैं आज के पंचांगशे दोस्तों पंदरा फर्वरी 2013 दिन बुद्वार किश्म बच की नौ में दिति शुवा के 7 बच कर 49 में दिती प्रारम हो जाएंगे नचजटर की बात करें तो जैश्टा नाम का नचजटर रात्री के प्रातर काल 12 बच कर 46 में दिती रहेगा उसके वीडियो अगात नाम का 10 रहेगा उसके बाद हर्शन नाम का योग प्रयारब हो जाएंगे इस दिन राहू कल के शमय की बात के अर्थात दिन के अशुप शमय की यहश में आपको भी शुब और महत्पुन कारियों को भूल से भी ना करें दोसों याशुमय रहेगा दोपर के 12 बचकर 41 मिट चले कर तोपर के 2 बचकर 5 मिनिट तक और चनरमा इस दिन ब्रिश्चिक राश्य को प्रांध धनु राश्य में शंचार कर जाएंगे तो ऐदोसों से की शाथ बात करते ही यह जो गरहों के चितिती है और चनरमा का जो गोज ी जनियां इस दिन आपको रखने की अत्यान आवशकता पड़ने वाली है इन शभी के बारे में पूरे वश्तार्शी बात करने वाले हम तो दोस्तों बीडियों को बिलकुल मीश्रना करें और अंत्र तक धियांश देखिकेंगा तो यह दोस्तों बात करते हैं पूरे मिस्तार्शी पैत्रिक शमंदी मामले अभी और अधिक उलजने के अशंका लग रही है इसको पांद दोस्तों ये शमय में बताते हैं कि आपके लिए शमय होंगे दोस्तों घर या फिर कोई बड़ी वस्तु खरिदने के रिए ये जो शमय आपके लिए खर्चा हो शकता है यदि आप पर खर्चों का भार बढ़ रहा है तो दोस्तों घर के खिशी व्यक्ति द्वारा आपको मदद भी शमय मिलेगा दोस्तों अपनी भावनों को योग तरिकेशी परकट करने की वज़ाशे ये शमय आपको पीरिवक्ति के शाथ आपके शमन भी बहुत मजबुत रहेंगे इसको प्रांद दोस्तों आपको बढ़ा दें ये शमय आपके लिए शमय होंगे दोस्तों ये शमय भागी और प्रस्तितियां आपके लिए भैतरिन शमय का निर्मान भी कर रहे हैं दोस्तों समाजिक तदा और विश्या के दोनों जगह पर आपका ये शमय दवदवा और वर्चर्श्म बना रहेगा दोस्तों आपको बता दें कि किशिवी पैस्तिती में आप अपना काम निकलवाने में इसमें सक्षम रहेंगे इसको प्रादी दोस्तों प्रोप्री शमंदी खरी प्रोक्त के कारियों में भी बहुत अधिक शावधनी रखने के जर्रत होंगी क्योंकि दोस्तों अभी इन कारियों के लिए जो शमय है जो प्रस्यती है अनुकुल नहीं है दोस्तों अनामर्शक खर्चे भी आपके शामने यस में आ सकते हैं अगर विदेश शमंदी कोई जना बन रही है तो दोस्तों इनने अभी अस्तगीती रखना आपके लिए उचित होंगे शुपरान दोस्तों आपके लिए शमय होंगे आपको बदा दें कि आपके कठी शमय में आपके मित्र और परिबार दोनों से शाहता मिलने वाली है दोस्तों आपके लिए मानश्रीक स्वास्त को ठीक करना अधिक आवश्य होंगे जिन बातों में आपको यस नहीं मिल पा रहा है दोस्तों उन बातों के बारे में किसी के साथ जो है अधिक चर्चा ना करें क्योंकि दोस्तों लोगों के शाथ चर्चा करके केवल आपके नकारतमकता ही बढ़ेगी और आपको लोग सिर्फ चिड़ाएंगे लोग आपकी यश में शाथ नहीं देंगे तो दोस्तों यश में उनसे इन बातों का शेयर करने से बचें इक शुपान दोस्तों आपके लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि दिन कुछ मिला जुला परवाव भी आपके ला रहा है किसी संपर का दोवरा महत्म और समाचार भी आपको प्राब्त हो सकता है जो कि आपके भुष के लिए बहुत ती लाबदायक शाबित होंगी दोस्तों यश में आपकी आर्थिक दिती भी कापे हद तक बहतर रहने वाली है शादी दोस्तों दोपर बात जो प्रस्तितियां होंगी आपके लिए कुछ पर्तिकुल वातारन भी बना सकती है जिन कारण से कोई मुसिबत जो है आपके सामने खड़ी हो शकती है और दोस्तों आपको दा दें कि काम के दबाब के चलते आप खुद को फंशा हुआ भी यश में महसुस करेंगे विद्यार्थी वर्ग को अपने परतियोगता परिशाओ के त्यारी के लिए जो है अधिक यश में महनत करने की भी जरूत होंगी तो दोस्तों आप जरूर यश में अपने ध्यान को पढ़ाय के परति फोकुश करें या आपके भईश के लिए बहतर होंगे और भईश में आपके उजवल सपनों को आप शकार कर सकते हैं इसको परांद दोस्तों यश में आपके लिए शमय होंगे आपको बता दें कि दिन की शुरूवात आपके लिए थोड़ा सा चिंता और तनाव का परभाव बनाएगा क्योंकि दोस्तों आपको लग रहा है कि हम भईश में कौन से कारी को करेंगे लेकिं दोस्तों आपको ये शमय चिंतन करने की आवश्कता नहीं है और अपने कारियों के प्रतिक केद अपने ध्यान को केंदरित रखें आपको भईश में अच्छा शबलता भी शमय प्रापत होने वाले हैं इसको प्रादी दोस्तों ये शमय आपके लिए शमय होंगे आपको बता दें कि अचाना की किसी महतपुन व्यक्ति से मुलाकात भी आपकी होगी तथा उनके मारदर्शल से कई मुश्कुलों का भी निवारन होगा दोस्तों रूची पुर्ण तो था ग्यान वर्तक शाहित को पढ़ने में भी शमय आपका वहतित होगा पुराने मित्रों के शाथ भी मेल जोन खुश्णमा यादों को ताजा करने वाले हैं इसको परान दोस्तों ये शमय किसी निकट शमनदी के शाथ जो उसका श्वास है उनके श्वास को लेकर उदास आपका मन थोड़ा सर्रहता है दिखावे के चकर में दोस्तों कर्ज लेने से बचें क्योंकि दोस्तों अगर आप उनको दिखावे के चकर में कोई रुपिया पिशाद देते हैं तो दोस्तों आपको अपनी बजट का विश्मी ध्यान रखना चाहिए क्योंकि दोस्तों अगर आपके उपर कर्ज का पोश बढ़ेगा तो भवश को लेकर आपकी जोश्तितियां हैं गड़बर होंगी और आपके आर्थिक देश्तिति और भी तंगी कोर जाएंगी तो दोस्तों इनसे बचें और दिखावी की प्रविर्टिश यह समें दूर रहे आपके प्रवाय के इसलिए दोस्तों उन पर द्यान देना आपको आवश होगा तो उन पर यहांके द्यान दरूर दे इसको प्राइब दोस्तों य contributing आपके लिए शमेश में आपको बता दे. कि दोस्तों किशी मित्र दोवरा आपको मारदस्टन य...'श्मे मिल सकता है. जिसके वज़ेसे आपसे जुड़ी बातों को देखने का नया नजरिया भी आपको प्राप्त होगा. अध्यात्म में आप जो आपकी खास सुर्याश में रूची रहने वाली है दोस्तों अध्यात्म की छेत्रों में भी आगे बढ़ने के लिए जो समय होंगे आपके जो प्रतन होंगे यश्मी सभलता पराप्त करेगी इसको प्राहन दोस्तों येश में अगर आपकी केरियर को लगर बात करें तो दोस्तों आपके वायशाय के लिए जयो समय होंगे आपके लिए केरियर से जुड़े शमस्याएं काफी हद तक येश में खत्म हो सकती है आप अपनी वायवार कुशलता से नकातमक पैस्तितियां पर वीश में काबू पालेंगे दोस्तों आपको बदा दें कि येश में नोकरी पैसा टारगेट पूरा ना होने के वज़र से बहुत सोब पेर अधिकारियों की और जोए डांट फरकाट सुनने भी पड़ सकती है आपके काबलियत पर निर्वर करता है इसलिए दोस्तों येश में काम पर अपना ध्यान को केंदर रखें शरकारी शुवारत वेक्तियों पर भी कोई महत्पुन जिम्यदारी येश में आज सकती है लगी दोस्तों इन जिम्यदारी को आप येश में निमावी पाएंगे और अच्छी सफलता को भी येश में आप अरजीत कर पाएंगे इसने दोस्तों अपने किशीवी कारे में जो है घर के अनुभविववा पिर वरिश व्यक्तियों की सला अवशलें उनकी सलाह आपके लिए यश्मय फायदमन साबित होने वाली है इसको प्रांदोस्व यश्मय आपके केरियर के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि वह विफशाई में आपके दोरा किये गए नए पौरियोग जो है फायदमन साबित होंगे आपको जो है अपने काम के प्रती मेहनत के बहतरी रिजल्ड भी यश्मय मिलने वाले है नोकरी पेशा जो भी लोग है अपने अप्शियल दास्तावेजों को बहुत अधिक शमाल कर रखे यह आपके भौश के लिए और आपके केरियर के लिए बहुत ही महत्पूर होंगे इसको प्रांदो से यश्मय कर आपके लव लाइप के लगर बात करें तो दोस्तों जिवन साथी का शयोग आपके लिए बहुत ही सुकुन दायक रहेगा तथा आपके शमालों में भी यश्मय मदूरता रहेंगी दोस्तों यश्मय आपको बता दें कि व्यर्थ के प्रेम शमालों से दूरी बना कर रखे यह आपके लिए और आपके लव लाइप के लिए बहतर होंगे इसको प्राहन दोस्तों यश में आपके लव लाइप के लिए जो समय होंगे पती पतनी के शम्मदों में मदुरता पतो बनी डेगी प्रद्व किशी मित्र की वज़़े घर में कुछ नकार्तम वातारण भी बन सकता है तो दोस्तों इन बात का भी आप ध्यान में रखें इसको प्राहन दोस्तों यह जो समय होंगे आपके लव लाइप के लिए आपको बता दें कि घर में उचित शमय ना दे पाना इनकी वज़़े जिवन शात्ती की नराजगी भी आपको शेहन करनी पड़ सकती है शमंदों को ठीक करने के लिए उन्हें कुछ उपार दें तथा मरणजन शमंदी प्रोग्रेम भी आप अवश्व बनाए इसको प्राहन दोस्तों यह जो में आपके लव लाइप के लिए पारिवन जोवन के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि यह श्मय बच्चों के किसी समस्या को लेकर चिंता रहे सकती है बैतर होगा कि आपसे सुझ बुज़र समस्या का हल निकाले इसको परांद दोस्तों यह श्मय अगर आपकी स्वास्त यानि शेहत को लेकर बात करें तो दोस्तों यह शुम्र अत्यदिक काम की वज़शी शर्वाइंकल या फिर घरदन में पर दर्द दियसी समस्य रहेगी वयां में कुछ समय वहित्त करें यह आपके शौस के लिए शौस के लिए भेतर होने वाले हैं इसको प्रांदोस्तों आपके श्वास्त के लिए जिसम्होंगे याश्मे बलट परिश्वा तथा डाइपिटी शमंदी जो भी लोग है वो अपनी जान जरूर करवाएं योगा वर्पिल वयां में भी अपने दिंचरिया को शामिल करें यह आपके श्वास्त के लिए बहतर ह दें कि शाम तक श्वास्त उत्तम होगा प्रणतु अपनी दिंचरिया को वयस्तित रखना आपके लिए आवश्व होंगे तो दोस्तों जरूर इन पर ध्यान दें इसको प्रांदोस्तों इसमें आपको बता दें कि अपना इम्मिन शिस्टम को स्ट्रोंग रखने के लिए दिंचरिया को वयस्तित रखना आपके लिए बहतर होंगे तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दें ये शभी कारे आपके श्वास्त के लिए बहतर होंगे इसको प्रांदोस्तों इसमें आपका भागेशाली रंग रेगा पिंक और भागेशाली अंक रेगा आठ